नर्सिंग अफ्तार बगवान विश्णू के प्रमुक अफ्तारों में से एक है। नर्सिंग ने धर्ती पर अफ्तार लिया था। नर्सिंग बगवान विश्णू के क्रोधा अफ्तार है। बगवान विश्णू ने हिरनकश्यपु पर क्रोध करते हुए राजा हिरनकश्यपु को मारने के लिए अफ्तार लिया था। चूंकि क्रोच से भगवान नर्सिंग का शरीर जलता है भगवान को शान्थ करने के लिए थंडी चीजे अर्वित की जाती है नर्सिंग जन्ती के दिन वरत उप्वास एवं पूजा अर्चना की जाती है इस दिन सुभा ब्रभभूरत ने उठकर सनान आदी से निवरत होकर स्वच्च बस्तर धारण करने चाहिए तथा भगवान नर्सिंग की विदी विधान की साथ पूजा अर्चना करनी चाहिए भगवान नरसिंग तथा लक्षमी जी की मूर्ती स्थापित करनी चाहिए इसके बाद वेद मंतरों के साथ इनकी प्राण प्रतिष्ठा कर पूजन करना चाहिए भगवान नरसिंग जी की पूजा के लिए थल, पुष्प, पंच मेवा, कुमकुम केसर, नारियल, अक्षत वपितामबर रखें गंगाजल, काले तिल, पंच कव्व वः हमंत सामगरी का पूजन में उप्योब करें भगवान नरसिंग को प्रसंद करने के लिए उनके नरसिंग गायतरी मंत्र का जाप करें पूजा पश्चात एकांत में कुष्ट के आसन पर बैठ कर पूदराक्ष की माला से इस नरसिंग भगवान जी के मंत्र का जब करना चाहिए इस दिन वरती को सामर्थ अनुसार दिल, सुर्ण तथा बस्तरादी का दान देना चाहिए इस वरत करने वाला व्यक्ति दुखों से मुक्त हो जाता है भगवान नरसिंग अपने भगत की रक्षा करते हैं वो उसकी समस्त मनुकामनाय पूर्ण करते हैं यदि आप इस सम्मंद में कोई और जानकारी जानना चाहते हैं तो हमें कॉमेंट करें और अपने सुझाओ लिख कर फेस्बुक पर पोस्ट करें हमारे फेस्बुक पेज को लाइक करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं यूट्यूब पर हमारे चैनल को सब्क्राइब करें और बेल आइकन दबाएं सबसे पहले नोटिफिकेशन वीडियो को लाइक करें शेर करें और कॉमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लटा करें आपको